ओम शांति। आज आपका तैंतालीसवां दिन और आज के वरदान में परमात्मा हमें बताते हैं कि कैसे हम अपने संकल्प शक्ति से, केवल बोल से नहीं, केवल लेकिन अपने संकल्प शक्ति से कई आत्माओं को हम निर्बल आत्माओं को मदद कर सकते हैं। तो जिसे कहते हैं मेडिटेशन के द्वारा हम कैसे शुभ भावना से, शुभ कामना से ऐसी आत्माएँ जो कि सही रास्ते पे चलना चाहती हैं लेकिन वो जानती नहीं है कि वो सही रास्ता क्या है, तो हम कैसे उनको मदद करें। अगर आपके बोल से वो सुनते नहीं हैं, अगर आपके कहने से वो सुनते नहीं हैं, तो आप अपने परिवार के लिए भी, अपने संबंधियों के लिए भी थॉट पावर, जिसको कहते हैं संकल्पों की शक्ति, उसके द्वारा आप परमात्मा से मदद लेकर के उनको सही दिशा, सही डायरेक्शन दे सकते हैं। तो देखते हैं आज बाबा क्या कहते हैं। अपने सहयोग से निर्बल आत्माओं को वर्षे का अधिकारी बनाने वाले वरदानी मूर्त भवा। सहयोग से, तो ये सहयोग क्या है बाबा कहते हैं, अब वरदानी मूर्त द्वारा संकल्प शक्ति की सेवा कर, संकल्प शक्ति की सेवा कर निर्बल आत्माओं को बाप के समीप लाओ। भगवान से समीप लाने के लिए आज आत्माएँ थक चुकी हैं लोगों को सुन करके कि ये तरीका है, कि ये तरीका है। आत्माएँ चाहती हैं कि वो देखें कि जो सही तरीका है उसके हिसाब से जहाँ सच्चाई है वो हमें दिखे, सिर्फ वो सुने नहीं। तो परमात्मा कहते हैं कि बोलने से तो हम काफ़ी कुछ बता सकते हैं औरों को, लेकिन बोलना ही नहीं, लेकिन करके दिखाना, और करके दिखाना ही नहीं, जो हमारे संकल्प हैं, जो हमारे बोल हैं और जो हमारे कर्म हैं वो एक समान दिखें। तो बाबा कहते हैं मेजॉरिटी आत्माओं में शुभ इच्छा उत्पन्न हो रही है कि आध्यात्मिक शक्ति जो कुछ कर सकती है वह और कोई नहीं कर सकता। पता है आत्मा को कि स्पिरिचुअलिटी एक नई उमंग है, एक नया उत्साह जो आज काफ़ी सारा दुनिया में फैला हुआ है कि हम आध्यात्मिकता के द्वारा बहुत कुछ हम हासिल कर सकते हैं, लेकिन वो अभी भी डाउट करते हैं कि कैसे कर सकते हैं, क्या मैं आध्यात्मिकता में जा सकता हूँ, जा सकती हूँ, क्योंकि आध्यात्मिक होना मतलब बहुत कुछ छोड़ देना। लेकिन परमात्मा कहते हैं कि इन सब आत्माओं को सही दिशा दिलाना बहुत ज़रूरी है। वो कैसे? लेकिन आध्यात्मिकता की ओर चलने के लिए अपने को हिम्मतहीन समझते हैं कि हम इतना त्याग नहीं कर पाएंगे, इतना त्याग करना पड़ता है आध्यात्मिकता में आगे बढ़ने के लिए। खान पान का त्याग हो, रहन सहन का त्याग हो, संबंधों का त्याग हो, तो वो सोचते हैं कि ये तो बड़ा मुश्किल है, लेकिन वो त्याग नहीं है, ये उनको समझना बहुत ज़रूरी है।
उन्हें अपने शक्ति से हिम्मत की टांग दो, तब बाप के समीप चलकर आएँगे, क्योंकि सत्यता बाप के पास में, परमपिता परमात्मा के पास में है। तो जो सत्यता है उसमें ये नहीं कि आपको बहुत कुछ छोड़ना पड़ता है, लेकिन वो छोड़ते हैं तो कुछ प्राप्तियाँ होती हैं। वो प्राप्तियों का अगर पता चले तो छोड़ना बहुत आसान हो जाता है। तो शांति, सुख, खुशी जो मिलती है उन त्याग, तपस्या से, वो जो छोड़ना पड़ता है, हमें कहते हैं कि बड़ा मुश्किल है छोड़ना। खान पान में चेंजेस करने बड़े मुश्किल हैं, रहन सहन में चेंजेस परिवर्तन करना तो बाप रे कैसे करते हैं ये लोग, तो आध्यात्म वाले बड़ा मुश्किल काम करते हैं। तो उनको लगता मुश्किल है, लेकिन जिसके साथ जो प्राप्तियाँ होती हैं, आत्मिक प्राप्तियाँ, मन की शांति, मन की खुशी होती है, वो अलग बात है। जो विल पावर बढ़ती है वो अलग बात है, जो अंदर संतुष्टता होती है वो अलग बात है। वही तो सारी दुनिया को ढूंढ रही है। तो परमात्मा कहते हैं उन्हें अपने शक्ति से हिम्मत की टांग दो, तब बाप के समीप चलकर आएंगे। कि जब उनको पता चले कि उससे प्राप्तियां क्या हो रही हैं, तभी तो कोई आता है ना, बिना प्राप्ति के तो कोई भी नहीं आता। अब वरदानी मूर्त बन अपने सहयोग से उन्हें वर्षे के अधिकारी बनाओ। तो वरदानी मूर्त कब बन सकते हैं हम? जब हम मेडिटेशन करते हुए सारी आत्मा, सारी विश्व की आत्माएं जो कोई भी डाउट में भी होंगी, हम तो हर एक को मिल नहीं सकते, हर एक से बात नहीं कर सकते, लेकिन हमारे संकल्पों के द्वारा हम उनके पास में जो मैसेज है कि आप भी आओ, अनुभव करो आध्यात्म, जो ये जो एक राज है, एक रहस्य है कि आध्यात्मिकता बड़ी मुश्किल चीज़ है, इसको आप सुलझाओ, आकर के समझो, करके देखो तो पता चलेगा। तो इस चीज़ के लिए परमात्मा कहते हैं वरदानी मूर्त बनो, अपने सहयोग से उन्हें वर्षे के अधिकारी बनाओ। वर्षा मतलब क्या हो गया? प्राप्ति, प्रॉपर्टी जो भगवान से मिलती है। तो सबसे पहली प्रॉपर्टी जो भगवान से मिलती है वह सुख और शांति, जो कि केवल आध्यात्मिकता ही दे सकती है। और ब्रह्मा कुमारी में हम यही चीज़ सीखते हैं कि परमात्मा से जुड़ना और वो सारे वर्षे को, सारी प्राप्ति को पाना बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत बड़ी प्राप्ति है उस त्याग के सामने जिसको हम सोचते हैं बड़ा मुश्किल है करना। तो आप भी आएँ, आप भी समझें ब्रह्मा कुमारी से हम क्या सीखते हैं। इसके साथ ओम शांति।